नमस्कार आप देख रहे हैं जियोबी नूस तो वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले आपको बता दे कि अगर आपने अभी तक जियोबी नूस को सबस्क्राइब करने के बाद ओल नोटिफिकेशन बे में कहा कि अभी तक हमारी नुक्लियर को लेकर पॉलिसी नो फर्स्ट यूज की रही है लेकिन भविश्य में क्या होता है यह किवाल हलात बर निर्वर करेगा राजनात सिंग ने कहा यह एक सन्योग है कि आज मैं जैसल मेर में इंटरनेशनल आर्मी स्काउट कंपेट्शन के संधानजरी देनी चाहिए पूर्वा प्रधानमत्री जब प्रधानमत्री थे तब मैं 1998 ने प्रमाणु परिक्ष्ण उनक्रे समय में किया गया था अगर आपने फिल्म जॉनी एलेल भी देखी है तो आपको वाद्रिश यादी होगा जहां जज वकील को डाटते हुए कहता है यह किस तरह की पेटीशन फाइल दाकिल कर रखी है भाई अपील को एपल लिख रहा है आज कुछ ऐसा ही हुआ सुप्रीम कोर्ट में अनुचे 370 मामले पर सुनवाई के दोरान देखने को मिला मामले को सुनने के लिए खास तवर पर बैटी तीन जजों की बेंच के अध्यक्ष चीफ जस्टिस रंजन गोई याचिका करता वकील मनुहर लाल सर्मा पर नराज होग और अब पुलिस वालों को हफ्टे में एक दिन के छुटी मिला करेगी योगी सरकार के इस वैसले की पुलिस विभाग में तारिफे सुरू होगई है कि पिछले लंबे वक्त से पुलिस की ओर से ये मांग की जा रही थी इंस्टाग्राम में आएंगे नए फीचर्स बुमरंग और स्टोरीज में होगा बदलाव पुलर सोचल मीडिया एप इंस्टाग्राम पर मलिकाना हक रखने वाली फेस्टबुक ने इंस्टाग्राम में होने वाले बड़े बदलाव भी सामिल है इंस्टाग्राम पर जल्द ही स्टोरीज और बुमरंग में नया लेयाउट देखने को मिलेगा रिपोर्ट के मुताबिक इंस्टाग्राम के सभी नए फीचर्स अभी सेटिंग पेज में है पूर्वित्मंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट ने तापी चितंबराम ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीन बयानों की तारिफ की है और कहा कि हम सभी को स्वागत करना चाहिए पिये मोदी ने छोटा परिवार प्लास्टिके खिलाफ मुहीम और वेल्थ क्रियेटर्स पर बयान दिया है कस्मीर में चरणबद तरीके से हटेगी पाबंदी बारा दिनों में नहीं हुआ कोई जानमाल का नुक्सान ऐसा कहना है मुखिस सचीव का जम्मु कस्मीर में उचेतिन सुस्तर को कमजोर किये हुए अब तक 10 दिन से भी अधिक का वक्त हो चुका है लेकिन अभी भी कई हिस्सों में धारा 144 लागू है और मुबाल से वाबंद है सुक्रवार को जम्मु कस्मीर मुखिस सचीव BVR सुब्रमन्यम ने एलान किया कि जल्द ही घाटी में हालात समान होगे और पाबंदियों में छूब भारत चीन के विकासील देश के दरजे पर ट्रम्प का विवादित बयान कहा नहीं उठाने देंगे फाइदा एक प्रचार सभा के दोरान ट्रम्प ने भारत और चीन को मिलने वाली विकासील देश के दरजे पर सवाल खड़े किये हैं अमेरिका के राष्टपती डोनल्ड ट्रम्प ने भारत और चीन के विकासील के देश के दरजे पर कड़े तेवर इक्तियार कर लिये हैं डोनल्ड ट्रम्प ने ये कहा कि भारत्व चीन अब विकासिल देश नहीं रहे ट्रम्प ने दावा किया कि वे वर्ल्ड ट्रेड और्गनाइजिशन की टैग का फायदा ले रहे हैं और चेताया कि वह अब इसे और नहीं होने देंगे